नमस्कार, आचारे वाणी में आपका स्वागत है, आप हमारे साथ हैं, मैं आचारे डॉक्टर विक्रमातित आपके साथ हूँ सिंग राशी वालों के लिए ग्रहों का प्रभाव, 11 फरवरी से देकर 20 फरवरी की बीच में कैसा रहेगा, आज इसके लिए हम ये वीडियो बना रहे हैं आपके लिए देखिए, जोतिश शास्त के अनुसार से ग्रहों की गणना बड़ी विचित्र होती है, और हमारे रिशी मुनियों ने अनादी काल से इस रिशी गणना को पिशेश तोर पर बड़ी शोत के बाद समझा, सोचें ना तो कोई हमारे पास स्टेलिसकोप था, केवल विचार के द्वारा ध्यान के द्वारा इन गणनाओं को सुन्दा तरीके से अभिव्यक्त करना और उसको समझना, और फिर उसका प्रभाव आपके जीवन में क्या हो रहा है, उसको भी समझना, बहुत साई लोग जोतिश पे हम देखते हैं, बड़े विचित प्रकार के आक्षेपित करने का प्रयास करते हैं, आरे सोचो, आज जिस चीज की गणना निकालने के लिए विज्ञान में अर्बो खर्बो रुपे खर्च की जाते हैं, उसके बाद वो गणना आती हैं, और भारती जोतिश विज्ञान का पंचांग जो होता है, वो विशेश तोर पर आज से नहीं कितने करोणों वर्षों से लिखा जाता है, तो वही सेम गणना देता है कि जो आज विचित प्रकासे जो गणनाएं जो हैं, जो नासा के विज्ञानिक देते हैं, कम्प्यूटर्स की गणना के उपरांत, सोचे हमारा गणित ज्यादा परिश्कृत है, हम उनसे पहले ज्या आपको सो काल सिविलाइज कहने का प्रदर्शन कर सकते हैं, वो ड्रामा ही रहेगा, विज्ञान, बुद्धी के तर्क पर जो चीज विशिश तोर पर सही बैठती है, उसको समझने का प्रयास करें, अंग्रेजों ने इस देश में, यवनों ने इस देश में आकर जिस पका सिंग राशी वालों के लिए कैसा रहेगा भागे, तो उसकी आपको सबसे पहले समझ लेना चाहिए, सिंग राशी वालों आपकी ग्रह करना दिखाती है, कि जब 11 तारिक का सुबह सुर्य उद्य होगा, तो जो चंद्रमा है, वो आपके लिए बड़ा अच्छा रहेगा, चंद्रमा कन्या राशी में चल रहे होंगे, और करीब करीब बारा बच के अठावर मिनट तक विशिष्टार पे रहेंगे, कन्या राशी पे रहेंगे, तो ये समय बड़ा अच्छा रहेगा, आपके लिए आपके मनों विचार से लाप के योग बनाएगा, आपको आगे जिनकी माता-पिता जीवित है, तो आप कोशिशे करें, अपनी माता जी का आशिरवात सुबह सुबह उनका विशिष्टार पे ले के काम करने का प्रयास करें, आपके दस के दस दिन शूप कर सकते हैं, चोटे से उपाय के करने से, इसी दिन, यदि आप क्योंकि सुन्दर योग पढ़ रहा है, खास तोर पर यदि हम बात करें कि हम ग्या तरीक को जो विशिष्ट और पे ग्रहों का योगा योग रहेगा, उसके अनुसार से आप लाब ले सकते हैं, तो आप सुन्दर तरीके से चावल का दान कर दिजिए उस दिन सुबह सुबह, दस दिन को सूत तो शुरू करने के लिए बड़ा सुन्दर उपाय बता रहा हूं, और इसको करके आप लाब ले सकते हैं, और उसके बाद दुपहर को 12 बच के 58 मिनट पर तुलाब पर चले जाएंगे, तुलाब पर जाने के बाद भी आपके लिए बड़ा अच्छे योग बनाएंगे, आ लेकिन स्वास्त के समन्ने आपको ध्यान रखने की जरूरत है, क्योंकि आपके ग्रह दिखाते हैं, खास्तोर पर कि शनी महराज जो आपके लिए इंद्यों परिवर्तन होंके हूंके आए हैं, वो कहीं ना कहीं आने वाले समय में कुछ थोड़े सी परिशानी देने के आपको परिशान कर सकते हैं, तो इससे स्वड़ा साफधान एते हुए काम कीज़ेगा, एक बात और ध्यान रखेगा, आपके ग्रह इंद्यों ऐसे चल रहे हैं कि आप आती हुई माया को भगा सकते हैं, थोड़े फक्कर सभाव जाता हो सकते हैं, नहीं नहीं हड़ा और आत मार दें चीज़ों को, ऐसा ना कीज़ेगा, क्योंकि ग्रह दिखा रहे हैं कि इन दिनों आपका सभाव थोड़ा ऐसा हो सकता है कि अद्यों संक्रानती भी होने वाली है, इस दौरा संक्रानती पड़ेगी, चौधारी को संक्रानती का योग पड़ेगा, जो सूर्य है, वो विशेश तोर पे आपके मकर राशी से निकल का, छटे बाव से निकल के सब्तम भाव में चले जाएंगे, सब्तम भाव में शनी महराज अलड़ी विद्यमान है, और जो पिता-पुत्र का एक साथ योग बन जाएगा सामने की तरफ, ये परिवारिक दिश्टिकोंड से कहीं समस्या उत्पन ना करते, इस बात का ध्यान लखिएगा, इसलिए अपने गुस्से को कंट्रोल करने का प्रयास कीजेगा, गुस्सा आपका जितना बढ़ेगा ना उत्यादा आप अपने लिए परशानी खडएंगे, आपने एंजाइटी बढ़ाएंगे, अपना गु अच्छी सभाव के रेक्ती हैं, विल्कुल लेकिन कोशिश ये करिएगा, क्योंकि सूर्य आपके सामने चले जाएंगे, उगरता बढ़ा देंगे, तो ऐसे में थोड़ा सावधान लेते वे काम करने पड़ेंगे, चाहिए क्योंकि बस गरीमत यह है कि शनी इस वक्त अस्त चल रहे हैं, पांच मार्च तक शनी अस्त है, लेकिन शनी उसके बाद उदे हो जाएंगे, तब फिर भ्यावास्तितियों के पिता पुत्र, दोनों एक साथ प्रतिवंदी ग्रहे, दोनों विचित्र सभाव के ग्रहे, एक साथ चलेंगे, युद्ध वाले स्थान पर सब्त नहीं, पुरे विश्व के लिए ये भयावास्तिती है, राजनीतिक दिश्टिकोंड से, ये विश्व में उठापटक का, दोशारोपन का, मारपीट का, जगडे का, युद्ध का, ऐसा महल बन सकता है, आने वाले टाइम में साफसाफ दिखाई दिता है, कम से हम आपके घर भाव से करने का प्रयास कीज़ेगा, आपके लिए अच्छा रहेगा, क्योंकि तेरा तारिक से विश्व तोर पर जो परिवर्तन होगा ग्रहों का, जो आपके चंद्रमा है, वो विश्चिक राशी में जाएंगे, और सिंग राशी में, चतुत भाव में विश्चिक राश आपके चंद्रमा की स्थिती विश्चिक रहेगी, चाहिए वो दुति भाव से तिरती है, चतुर्थ पंचम में योग रहेगा, शष्ट भाव में जब आपके लिए विश्चिक रहेगा जाकर, यानि वो बनाएगा 17 तारिक को, वो आपके लिए स्थिती ठीक नहीं है, उस से आपको बचने का प्रयास करना है, उसमें बड़ा सुन्दर योग बन रहा है, लेकिन जन्दमा तो खराब हो गए, लेकिन उस दिन शिवरात्री आजाती है, शिवरात्री बहुत का लियान का रहे है, भवान शिव का स्थावन, ओम नमाशिवा आए, इसका करने का प्रया बहुंज है और इस कारीक्रम में बड़ा विवस्ता रहेगी सुन्दर, हम लोगोंने रुद्राविशे. भवारती संस्किति हमें पूजा ही संस्किति हमानी गई हमारे हैं, और हमारे शिव को 아राध्य माना गिया, सबव पुज्य माना गिया, शिव को हर पूजा में स्थान विशेशतार पर दिया आता है। तो उसको करने का प्रयास कीजेगा वो आपके कश्टों को दूर करने का योग बनाएगा देखिए उसके बाद चंद्रमा और साथ साथ जो स्थिति रहेगे 19 तारिक को रात्री में करें एक बच के 15 मिनट पाद चंद्रमा भी एक राशी उसी पर आ जाएंगे कुम राशी पर और सूरे चली रहे है वापर शनी भी वहीं चल रहे है तो बड़ी दुनदात्मक स्थिति रहेगी सुमवती अववस का सुदर योग मन जाएगा तो उस दिन आप कोशिश करें चावल का दान करने का प्रयास करें चावल का दान करने से आपके मनस्थिति में थोड़ी सी प्रिवर्तित होता है, हम अवस्या की दिन किस प्रकार का मनुभाव रहेगा, आम तोर पे किस प्रकार से क्या कुछ कड़ने के यूग बन सकते हैं, तो वो भी समझ लेना चाहिए, जोत्षिय दिश्टिकोन से, अध्यात्म के दिश्टिकोन से हमारे हां सोमवती हावस का बड सोमवती हावस, बड़ा ही पुन्यदायक परव है, और कहा जाता है, पार्णबों के जीवन में एक बाहर भी योग नहीं बना था, तो विशेश्टोर पर आपके जीवन में आपको कई बार प्राप्त होने के योग बनें सोमवती हावस, तो उस तिथी को जाने मत दीजे, क क्योंकि आने वाले ग्रहों के स्तिती बड़ी विचितर है, हमने आपको समझाने का प्रयास की कैसी बयावस देती है, क्योंकि दो परस पर दुन्दात्मक ग्रहों का योग चल रहा है, और यही योग 1965 में भारत पाकिस्तान के युद्वें मना था, कई बार पहले बन चुक बड़ा कई प्रकार के अवसाद उत्पन करने के युग बन सकते हैं, वाक युद्व बहुत जबर्दस हो सकता है, तो इसलिए मन को भी शांत रखे, अपने घर को भी शांत रखने का प्रयास कीजिए, ग्रहों के स्तिती किस प्रकार से उसको ठीक करने का आपको प्रयास कर तो आप इन सब चीजों का काम करें, मंतर जब करें, भावान का नाम लें, आपके जीवन में कल्यान के युग बरें, आपके बन में कोई प्रशन चल रहा है, तो आप हमसे इन नंबर्स पर वट्साप के माध्यम संपर्क कर सकते हैं, हाँ रुद्रा विशे के समने हम आश् करें, स्वेम भाग लें, दिल्ली में विवेकर नन योग आश्रम में सुन्दर कारिक्रम रहेगा, आप अपने प्रतिन दुद्र की तौर पर विवस्था भी कर सकते हैं, उसके लिए फोन नंबर्स आपके सामने चल रहे हैं, उन पर आप फोन करकर अपने पूरी विशेश चानकारी प्राप्त कर सकते हैं, नन्यवाद